नमस्कार दोस्तों, इस ठंड के मौसम में मैं आज आपके लिए गर्मा गर्म नाश्ते की एक ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जो हेल्दी होने के साथ साथ बहुत बहुत टेस्टी भी है। तो फ्रेंड्स, हम आज इस गर्मा गर्म नाश्ते को मिनटों में रेडी करेंगे। आप देख सकते हैं कि एकदम मुलायम नर्म ये टेस्टी चीले रेडी हैं और आप भी इस चीले की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपका ये टेस्टी चीला कैसा बना मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन प्रेस कर ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पे इसे बनाने के लिए मैंने ये मेथी ली है। ये लगभग मैंने 100 ग्राम मेथी ली है। इसे अच्छे से छांट करके साफ़ कर लिया है और धो करके इस तरह से छोटे टुकड़ों में काट लिया है। मेथी के ढेर सारे फ़ायदों से तो आप सभी परिचित हैं और हमें मेथी का सेवन विंटर सीज़न में ज़रूर करना चाहिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे इसे बनाने के लिए मैंने ये दो कप गेहूँ का आटा लिया है। साथ में हम एक कप यहाँ पे बेसन लेंगे। आप चाहे तो आधा बेसन आधा गेहूँ का आटा भी यूज़ कर सकते हैं। और नेक्स्ट हम इसमें मेथी के कटे हुए पत्ते ऐड करेंगे। मेथी के पराठे तो आपने बहुत खाए होंगे। आज आप मेरी तरह से ये चीला ज़रूर बनाकर देखिएगा, ये बहुत स्वादिष्ट लगता है। यहाँ पे मैं वन थर्ड स्पून हींग ऐड कर रही हूँ। साथ में छोटा आधा चम्मच अजवाइन डाला है और लाल मिर्च हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लेंगे। मैंने यहाँ पे वन फोर्थ स्पून लाल मिर्च पाउडर ली है और इसके बाद काली मिर्च पाउडर भी वन फोर्थ स्पून यहाँ पे मैंने ली है। मेथी की कड़वाहट को दूर करने के लिए मैं यहाँ पे बड़ा आधा चम्मच ड्राई मैंगो पाउडर ऐड कर रही हूँ और नेक्स्ट हम यहाँ पे नमक ऐड करेंगे। मैंने एक चम्मच यहाँ पे नमक ऐड किया। चीले स्वादिष्ट बने, इसके लिए मैं यहाँ पे अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का पेस्ट ऐड कर रही हूँ। ये एक बड़ा चम्मच पेस्ट मैंने यहाँ पे ऐड किया है। दोस्तों, यहाँ पे आप इन सारे मसालों को अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी ले सकते हैं। और अब इन सारी चीज़ों को हम खूब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पहले सारे इंग्रेडिएंट्स को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते जाएंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे। पहले हमें इसे एक साथ मिला लेना है। ज़्यादा पानी एक बार में नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे, नहीं तो ये मिक्सचर गीला हो जाएगा और फिर हमारे चीले अच्छे नहीं बनेंगे। तो हम थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते जाएंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे। और साथ में यहाँ पे मैं एक चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ। अब इसे भी हमें खूब अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे उसके बाद हम और पानी डाल करके इसे चीले के बैटर जैसा रेडी कर लेंगे। ये देखिए, अब हमारा ये बैटर रेडी है। ये बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी का बैटर है। ये देखिए, इस तरह से हम इससे बहुत अच्छे चीले तैयार कर लेंगे।
चीले बनाने के लिए मैंने ये नॉन स्टिक तवा फ्लेम पे चढ़ा दिया है। अब तवा गर्म हो गया है तो मैं यहाँ पे थोड़ा थोड़ा बैटर ऐड करके गोल शेप में अच्छे से फैला करके चीले का शेप दूँगी। ये देखिए, ये बैटर कितना अच्छा है, कितने स्मूथली ये चीले का शेप में आ जा रहा है। चीले का घोल यदि अच्छे से तैयार किया जाए तो चीले तवे पे डालते समय ना तो चिपकेंगे, ना फटेंगे और ना ही फैलेंगे। इस तरह से बहुत अच्छे से चीले रेडी हो जाते हैं। ये देखिए, मैंने भी इस चीले को अच्छी तरह से फैला लिया है और अब मैं ऊपर से दो तीन बूंद ऑयल के यहाँ पे ऐड करूँगी। ये देखिए, मैं थोड़ा थोड़ा किनारों पे ये ऑयल ऐड कर दे रही हूँ। इस रेसिपी को तैयार करने में ज़्यादा ऑयल का यूज़ भी नहीं करना है, ये बहुत कम ऑयल में तैयार होने वाली रेसिपी है। ये देखिए, मैंने थोड़े से ऊपर भी डाल दिया है और अब आप देख सकते हैं कि ये चीला किनारा छोड़ने लगा है, इसका मतलब ये रेडी है। ये एक तरफ से सिक गया है तो इसे अब हम इस तरह से निकाल लेंगे पलटे की सहायता से और पलट लेंगे। ये देखिए, एकदम बहुत अच्छा सा गोल्डन सा कलर आया है और इसे दबा दबा करके हम दूसरी तरफ से भी सेक लेंगे। फ्रेंड्स, इस टेस्टी रेसिपी को आप विंटर सीजन में मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में, इवनिंग स्नैक्स टाइम में या बच्चों के लंच बॉक्स में भी ट्राई कर सकते हैं और किसी गेस्ट के आने पे तुरंत बना के गर्मा-गर्म सर्व भी कर सकते हैं। तो अब ये दोनों तरफ से सिक गए हैं तो इसे हम इस तरह से उतार लेंगे। फ्रेंड्स, इन स्वादिष्ट चीलों को आप खट्टी चटनी के साथ परोसिए या मीठी चटनी के साथ सर्व कीजिए। खाने वाले मांग कर खाएंगे। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स को शेयर कीजिएगा। हम फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Good bye and thanks for watching.